Hey guys good morning welcome back to my channel. आज हम लोग ब्रेकफास्ट के बाद एक रैंडम सा प्लान बना कि लॉन्ग ड्राइव पे जाते हैं। उसके बाद एक हाइकिंग स्मॉल हाइकिंग कर लेंगे। तो हम हमारे घर से 40 टू 45 मिनट्स दूर Snoqualmie करके एक प्लेस है, वहाँ पे जा रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि बहुत ही सीनिक व्यू है। पूरा ड्राइव बहुत ही सीनिक व्यू था। अनाया कार में ही एक नैप ले ली स्मॉल सा। और हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था बट अभी समर चल रहा है लाइक ऑलमोस्ट वन मंथ हो गया है समर को आके। तो हम वहाँ पहुँचे और पता चला कि पूरा रोड पे रोड से ही स्नो है बहुत ज़्यादा। तो हमने रोड साइड में कार पार्क किया और फिर हम ट्राई किए कि तब तक हम वो हाइकिंग प्लेस पे वॉक करके पहुँच जाएँ। हमें आइडिया नहीं था इसलिए हम स्नो बूट पहन के नहीं आए थे। हम अपना रेगुलर स्पोर्ट्स शूज़ ही डाल के आए थे, जो कि बहुत रिस्की था लाइक बहुत स्किड कर रहे थे हम मोस्टली अनाया। बट वो बहुत ज़्यादा इन्जॉय कर रही थी। आप देख सकते हो लिटरली पैर कितने अंदर तक जा रहा है। ये रोड पे इतना स्नो था, अंदर तो और ज़्यादा होगा। बट अनाया बहुत इन्जॉय कर रही थी। शी वॉज़ लाइक वो एकदम कुछ भी पिक कर रही थी थ्रो कर रही थी स्नो को टच कर रही थी और बिल्कुल भी वो रेडी नहीं थी रिटर्न जाने को। तो हमने उसे कुछ देर प्ले करने दिया। फिर हम आगे गए तो कोई रिटर्न आ रहा था तो मैंने उससे पूछा कि कितना दूर है trail then he was like twenty minutes का वॉक है और उसके बाद ट्रेल है। तो हम प्रॉपर गियर में नहीं थे और बहुत स्किड कर रहा था हमारा शूज़ तो हम आधे रास्ते से रिटर्न चले गए। अनाया के कुछ देर प्ले करने के बाद हम रिटर्न गए। पास में ही एक लेक था तो हमने सोचा हम थोड़ा टाइम वहाँ स्पेंड करते हैं। तो अगेन आप देख सकते हो Anaya was like super excited. अब उसे लेक में पानी में जाना है। कितना भी उसे मना कर रहे थे हम, बट उसे पानी में जाना ही है। तो मेरे हस्बैंड उसके साथ खेल रहे थे। मीनवाइल मैं वीडियो शूट कर रही थी और अनफॉर्चुनेटली अनाया ने पानी में जंप लगा दिया। आप देख सकते हो मेरे हस्बैंड उसको दूसरे साइड ले गए। ये पानी जो भी स्नो मेल्ट होता है उससे ही ये पानी आया है। लेक के अलावा भी साइड साइड में पानी थे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्नो मेल्टेड वाला पानी है और अनाया ने इसमें जंप लगा दिया और वो पूरी ही गीली हो गई, लाइक उसका पूरा ड्रेस गीला हो गया।
तो फिर हम उसे बोले, चलो चेंज कर देते हैं। बट वो जाने को रेडी नहीं थी, उसे और पानी में जाना था। तो हमने थोड़ी देर उसे फिर से पानी में प्ले करने दिया। तो आप देख सकते हो वो कितने क्यूटली प्ले कर रही है। एंड वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी लाइक हमने सोचा नहीं था कि वो पानी को देख के ऐसे एक्साइटेड होगी लाइक फ़र्स्ट टाइम हम आए हैं उसको लेके बाहर। और यहाँ पे मेन ये है कि यहाँ पे कोई भी नहीं था, एक भी लोग नहीं थे। तो अच्छा लगा लाइक थोड़ा फ्रेश एयर विदाउट मास्क हम थोड़े देर एंजॉय किए।